सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे HDFC AMC ने, ठीक है, अपने क्वार्टर टू के जो नंबर है वो डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर टू के नंबर और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें कैसा देखने को मिलेगा स्टॉक के ऊपर, तो चलिए अभी देख लेते हैं डिटेल में। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इसके जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स है इसको लेकर all figure in rupees crore में दिए गए भाई। ये आपको क्वार्टर एंडेड देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको हाफ ईयर एंडेड। तो बात की जाए टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू, तो अब की बार जो टोटल इनकम देखने को मिले अभी वो है एक हज़ार अठावन करोड़ की, जो प्रीवियस में नौ सौ अड़तालीस करोड़ थी, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में सात सौ पैंसठ करोड़ की इनकम थी, यानी कि year to year and quarter to quarter इसके इनकम में हमें जो है अभी जंप देखने को मिला है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसके अलावा आप लोग देखोगे जो इसके एक्सपेंस है, यानी कंपनी ने जो खर्चे किए हैं भाई, तो खर्चे कैसे रहे हैं अब की बार एक सौ निन्यानवे करोड़ के, प्रीवियस में क्या थे अभी एक सौ छियानवे करोड़ के प्रीवियस, सॉरी ये अभी एक्सपेंस इसके नीचे की तरफ यही है अभी टोटल एक्सपेंसेस एक सौ निन्यानवे करोड़ के रहे हैं करंट क्वार्टर में, जो प्रीवियस में एक सौ छियानवे के थे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक सौ सतहत्तर करोड़ के। तो year to year and quarter to quarter expense भी बढ़े हैं, लेकिन रिवेन्यू भाई एक्सपेंस से तो ज़्यादा ही है, मतलब कंपनी ने प्रॉफिट ही बनाया है, लेकिन कितना प्रॉफिट है यहाँ पर देखोगे, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर बात करें तो लगभग पाँच सौ छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट बनाया है, जो प्रीवियस क्वार्टर में छः सौ तीन करोड़ का प्रॉफिट था, वहाँ से प्रॉफिट टूटता है भाई। प्रीवियस क्वार्टर से प्रॉफिट डाउन आया और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में चार सौ छत्तीस करोड़ का प्रॉफिट था, वहाँ से प्रॉफिट में जंप है। तो ईयर टू ईयर प्रॉफिट्स में जंप है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर जो प्रॉफिट्स है वो टूटे हैं। इसके अलावा आप लोग देखोगे हाफ ईयर बेसिस पर नौ सौ तेरह करोड़ से जो प्रॉफिट है वो इंक्रीज होकर ग्यारह सौ अस्सी करोड़ पर पहुंचे हैं। यहाँ से आप लोग देखोगे भी इसके अर्निंग पर शेयर यानी कि ई पी एस छब्बीस रुपये निन्यानवे पैसे, प्रीवियस में क्या था अभी अट्ठाईस रुपये अट्ठाईस पैसे, प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था बीस रुपये पैंतालीस पैसे। इसके अलावा आप लोग देखोगे भी इसके अंदर और क्या कुछ अपडेट्स देखने को मिलेगी, ये एसेट्स वगैरह आप लोग देख लेना वीडियो को पॉज करके। प्रीवियस के मुकाबले जो एसेट्स है वो टूटते हुए नजर आई है भाई, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर ये कैश फ्लो स्टेटमेंट्स है, इन्हें आप लोग वीडियो को पॉज करके डिटेल में पढ़ लेना। ये नोट्स जरूर पढ़ना भी अगर आपके पास कंपनी के शेयर हैं तो। डिविडेंड वगैरह ऐसा कुछ भी कंपनी की तरफ से ऐलान नहीं किया गया भाई। चलिए आप देखते हैं इसका इंपैक्ट कैसा रहेगा, नेगेटिव या पॉजिटिव। मार्केट एस्टिमेट से कर लेते हैं भी कंपेयर इसको, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि भी अर्निंग पर शेयर जो एक्सपेक्ट किया गया था और आया है वो कैसा है। अगर बात की जाए भी जो एक्सपेक्ट किया गया था वो था चौबीस रुपये और साठ पैसे, आया कितना है, आया छब्बीस रुपये निन्यानवे पैसे हैं, यानी कि बीट किया है अर्निंग पर शेयर को। इसके अलावा रिवेन्यू देखोगे भी, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस कितना है इसका आठ सौ सतासी करोड़ का, एक्सपेक्ट किया गया था अभी नौ सौ अट्ठासी करोड़। तो रिवेन्यू जो एक्सपेक्ट किया गया था, रिवेन्यू के मामले में तो भाई देखो मिस हुआ है, रिवेन्यू एक्सपेक्टेड से कम है, लेकिन अर्निंग पर शेयर के मामले में बीट किया, तो फ्लैट रहे रिजल्ट्स भाई, कुछ ज़्यादा खराबी भी नहीं, कुछ ज़्यादा ठीक भी नहीं है, ठीक ही है। And thank you for watching the video.